जड़ियां नर्मेदियां किसमा दिगाल करिए क्योंकि हाइब्रेड जड़ियां किसमा है प्राइवेट सेक्टर वालियां ए ता मार्केट दे विच्छों आपानू फार्मर नू मिल जान दी है जो ओसतों इलावा जड़ी है यूनिवरस्टी दियां दुझियां बीटी खिसमा है गिए आने या बीटी 123 है जो ए दे वास्ते जड़ी है सीड दी जड़ी मातरा हैगी है वो चार किलो बीटी नाल एक किलो जड़ा नौन बीटी करके उनों सोइंग कर सकते हैं दूसरे वास्ते आपनों पता है हूँ रिफ्यूजिया इन बिल्ट आन लागया तो अधे वेच अलाग तो रिफ्यूजिया दी हूँ जरूरत नहीं गी है इस करके आपनों जड़ा ओही दो या टाइब एकट फार्मर जड़े सोइंग कर देने मेन अबजेक्टिवेट से ही होना चाहिए है कि जड़ी प्लांट पॉपुलेशन है ओह अपनी पूरी होनी चाहिए है क्योंकि जनरली यूनिवस्टी यह जिनिया वराइटीज है लिंटेड फिड होन दा उते लिंट होन दी या ऑगएं है जड़ी जड़ी मिनिमाम 65 पर्सेंट के ने आपा सैंपलल लाई दी दूस्रा जब लिंटर सीड होन दाइक कंपनीज दा उन्ना दी बेटर जर्मीनेशन होन दी है इसकर करके उन दी सीड रिकॉर्मेंट है वो काट है moreover उदे वेच अपाँ जड़ी plant population है वो काट रख दे है as compared to जड़ी अपनिया नॉन बीटी या यूनिवस्टी दिया अपनिया बीटी किस्म है जड़ी वेच प्लाइड पाप जाधा रख दे हैं इस करके seed rate the requirement थुड़ी जाधा रहें दिये next इदे वेच अपाँ सारे जानते हैं कि जड़ा बजाईदा फासला भी package आल है कि पसवा दो फोट दिया कतारा दे वेच सोइंग कार देनी है अगर अपाँ आम किस्मा दिगाल करिये या देसी कपा दिगाल करिये उनना दे वेच तकरीबन 45 cm, 1.5 फोट दे पाड़े थे अपाँ स्पेसिंग मेंटेन कर दे हैं प्लान टू प्लान टू प्लान दी है या पहले पाणी तो बाद या जो तो भी बारिश पहींदी है और थोड़ा जा मतलब कोशिशे करनी हूंदी है कि जे नुमैटिक प्लान्टर ना सोइंग कर दे हैं फिर फेर तरह बिल्कुल सई प्लांट पॉपूलेशन ले सकते हैं आपा काट सीड देनाल बट अगर वोदे कोल आप दी ड्रेल लाया और जिदेच वेरियबिल्टी दे चांसी जादा है गया है सो ओथे मिनिममम 60 सेंटीमेटर तो ब्यांड होना चाहिए अगला प्लांट जड़ा हाइब्रिड दे केस देवेच सो ओथे वोसी सावनाला पाएदी मेंटेन करनी है प्लांट पॉपलेशन एट लीस्ट सेवन थाउजन प्लांट प्लांट पर एकड़ हाइब्रिड देवेच होने चाहिए जड़े नॉर्मल फार्मर्स फील्ड दे हुंदे निगे उदे करके कई होर प्रॉब्लम्स जाधा हो लार्ज एक्रेज दे उत्ते लगाया हुंदे है फीजिबिल्टी काटून दी है बट फिर भी अगर एक कर दे है कुछ फार्मर तो यह बेनिफिशल हो सकता है अगर जड़ियां स्ट्रेसिज दे अपा गाल कर दे है कि टेंप्रेचर करके मोटैल्टी होगी है या किसे भी का अगले दिन तक एक काम कर लेना चाहिए और ए जगा जड़ी लिफाफे वाले है एक कई वरी क्वारी आ जान दी है कि फील्ड दे वेच चल दे नहीं है सो जनरली उंदा की है कि ए ना दी जड़ी पनीरी है ज़े आपा छामे मैनेज कार लांगे तो फील्ड दे वेच किसे भी हाला चे चलनगे नहीं किसे द्रक्त दे हिठानी करने चाहिए एह हुजी जगा ते लिफाफे रखे उन जित्ते कटो काट पांचे कंटे तो पपेंदी होगे तो शुरू तो ही हाडलिंग होनी चाहिए और ना प्लांट्स दी ता जो फील्ड दे वेच ट्रांसफर करिए तो एकदम गर्मी दे के जड़े लंबे-लंबे इलोंगेशन हो जान दी है ती स्टैम दी से ओ जड़े सीडलिंग है ओ खेत दे वेच ती पहनती दिना ते जदो ट्रांसप्लांट कर दे हैं उत्थे नहीं चाल सकते तो इस करके दा त्याने ही रखनाल है कि पांचे कंटे जिते तो पांदी है पांचे पांचे पूरी कर सकते हैं प्लांट पॉपुलेशन पूरी कर सकते हैं पूरी करन दो ही एक मकसद है कि अल्टी मेटली जड़ी जील्ड सेट करने हैं टार्गेट सेट करना है ओ ठीक हो जाए दिच्छ नेक्स्ट झाल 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 करisenं दो ही जील्कन विंग है! झाल झाल झाल